Hello Friends, Welcome Back to My Channel आज मैं बना रहे हूँ हरे चने की सबजी तो हरे चने की सबजी बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम हरे चने ले लिए हैं और 4-5 बड़े साइज के बॉाइल की हुए आलू ले लिए हैं मैंने तड़का लगाने के लिए मैंने 2 बड़े साइज के प्याज तीन बड़े साइस के टमाटर और तीन से चार हरी मिर्च को अच्छे से चौप कर लिया है एक इंच अद्रक का टुकड़ा छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रख लिया है आठ से दस कलिया लस्टन की लेकी उसको मैंने क्रश कर लिया है आप चाहें तो अद्रक लस्टन का पेस्ट भी ले सकते हैं तो आएए बनाते हैं हरे चने की सबजी याने में जितना ही आसान है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है गैस चलाके पैन रख देंगे पैन को अच्छे से गरम हो जाने देंगे अब हम इसमें 3-4 टेबल स्पून टेल डाल देंगे और यह जो बॉयल की हुए आलू है इनको हम हाथों से तोड लेंगे यह उसे नहीं काटना इसको हाथों से पोड़ना है एन में टेल डाल के मैं अने गरम कर लिया है अब हम इसमें एक टेबल स्पून जीरा डाल देंगे जीरा को अच्छे से स्प्लेटर हो जाने देंगे अब हम इसमें ये कटा हुआ अध्रक डाल देंगे क्रश्ट या हुआ लस्टन डाल देंगे और अब ये कटी रूई हरी मिर्च और प्याज को डालके अच्छे से भून लेंगे तब को अच्छे से भून लेंगे तो मसाले ने नहें एक टेबल इस्पून हल्दी पाउडर हाफ टेबल इस्पून कश्मीरी लाल मिर्ज पाउडर एक टेवल स्पून गरम मसाला, एक टेवल स्पून धनिया पाउडर, इन सब मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे, मसाले हमारे अच्छे से भून चुके हैं, तो अब हम ये कटा हुआ टमाटर में मिला देंगे, इसे टमाटरों को अच्छे से भून के, अब हम उसमें स्व एक मिनट के लिए धक देंगे ताकि तमाटर मारे अच्छे से गल जाएं तमाटर और मसाले मारे अच्छे से पक चुके हैं तो अब उन इसमें ये हरे चने डाल देंगे और उनको भी अच्छे से बोल लेंगे साथ में अब भी देंगे थोड़ी देर के लिए अब इसमें डाल देंगे अब इसमें जरूवत के अंसार पानी डालेंगे मैंने इसमें ठाई ग्लास पानी डाल दिया है इसको मेडियम फ्लेम पे पकने देंगे दस से पंद्रा मिनट सब्जी हमारी बंकर तियार है अब हम गैस को बंकर देंगे ओपर से ये कटा हुआ हरा धनिया मिला देंगे और सब्जी को इस अलग बर्तन में निकाल लेंगे चने और आलू की सब्जी बनकर विल्कुल तयार है बहुत ही टेस्टी और खुश्बोदार बना हुआ है आप इस सब्जी को जरूर बनाएए अगर आपको मेरा ये सब्जी बनाने का तरीका पसंद आया हो तो मेरे वीड कीजिये चन्ले को सब्स्क्राइब कीजिये थैंत्स बोर वोची है